Hello everyone, welcome to my channel physics and math by Sao sir बिटा आज इसमें हम बात करेंगे कुछ जो polynomial से पार्ट रहे गए हैं मैं कोसिस करूँगा कि आज आज आपका एक फिनिस कर दूँ और आप लोग भी इस ये 20 मास के लिए शिवर हो जाएं कि आपका मैंने 20 मास से कवर करा दिया है बस आपको इमानदारी और लगन से इसके प्रेक्टिस कर लेनी है और जो भी आपकी टेक्स्ट बुक है उसे questions लगा लीजिए तो देर नहीं करते, आज का topic है हमारा identity for square of a trinomial देखो, trinomial का मतलब क्या है? बहुत simple सी बात है कुछ खास नहीं है, एकदम एक question का थुरूवी मैं समझा सकता हूं इसको और आपको पहले से formula बता दे रहा हूं है ठीक, बहुत simple way में काम करना है देखो, हमने क्या पढ़ा है? we know that x plus y का whole square क्या होता है बिटा? x square plus y square दो घर से और x, y यह पढ़ा है ना हम लोगोंने? ठीक उसी का थोड़ा सा advanced form कह सकते हैं या थोड़ा सा कैसे advanced version ठीक, क्या है? देखो ऐसे, अभी x plus y पढ़ा था अभी z आगे extra, तो कुछ नहीं करना है यहाँ 2 का square करते हैं तो अब 3 पे square कर लो x square y square z square दो घर से, बस एक नया काम यह करना है कि अब इसका, इसका multiply यानि x, y और y, z का multiply प्लस लगाते जाना है और third term इसका पहला और आखिरी यानि x, z या z x लिख लें कोई फर्क नहीं पड़ता यह तो बन गया बेटा formula इसी formula का use पूरे इस session में हम करेंगे इस lecture में बस इसी formula का use करेंगे इसके application देखेंगे तो चलिए देर नहीं करते हैं अगर formula की trick आपको नहीं याद हुई है तो फिर से बोल देता हूँ मैं बना दे रहा हूँ तकि आपको कुछ भी याद ना करना पड़े एक गाने के जैसा आप इसको समझ ले x प्लस y प्लस z का square पहली ची दिमाँ में रखें कि तीनों का square होगा sin प्लस लगेगा दो घर से जाएगा पहले दूसरे का गुणा दूसरे और तीसरे का गुणा और पहले और आखरी का गुणा हो गया खतम चलिए देर नहीं करते हैं अगर आपको सेशन अच्छा लग रहा है तो आपसे request है प्लीज एक like कर दें hardly 2 second लगते हैं एक like करने में और एक video त्यार करने में लेके recording से writing तक पूरा one hour जाता है तो humble request है please like करें ताकि हमारा motivation level बढ़े और हम आपको और अच्छे से और अच्छे वीडियो दे पाएं जो आपको अच्छे से अच्छे marks लाने में help करें चलिए देखिए पहला क्या है कि हम पहले question को पढ़ेंगे देखिए first part क्या है x plus 2y minus z का square देखिए अगर सारे plus में होते हैं तो कोई दिक्कत नहीं थी आप square करते चले जाते लेकिन यहां भी problem यह एक minus से फसरा है तो आप गाने का सारा ले सकते हैं तीनों का square मतलब x पे square देखिए यहां खाली y मत लिखना 2y है तो 2y का square लिखना plus अब देखो minus z का square minus इसलिए लिए क्यों कि minus है फिर हम क्या लेंगे 2 और पहले और दूसरे का multiplication मतलब क्या आ जाएगा हमारे पास bracket लगा लेते हैं x into 2y plus लगाते हैं फिर 2y bracket में minus z plus x bracket में minus का z right अब बस इसको solve कर दी अंसर आ जाएगा क्या आएगा x square इसका क्या आ जाएगा 4y square यह आ जाएगा z square plus अब देखे अभी भी 2 बाहर ही रहेगा इसको अंदर कर लिजे multiplication 2xy minus 2yz यहाँ पर xz अब finally आप 2 अंदर भेज देना काम खतम question solve 4y square z square यह करिएगा तो 4xy यह minus 2 2 जा 4 yz and this 2xz बस यही आंसर है और इसके आगे कुछ नहीं हो सकता ठिक I hope question समझ गया होंगे कुछ नहीं करना है बेटा सिर्फ square करते चले रहने बस थोड़ा सा सावधान हो जाना minus के case में minus थोड़ा sensitive है minus आपके question गलत कर सकता है इसलिए थोड़ा सा उस पर practice कर ले ना minus पर ओके अब हम क्या करेंगे कि यह करने के बाद में अगले question को पढ़ें आप लोग अगला question क्या है x minus 3z yes अगला question है x minus 3z x minus 3y minus 2z का whole square ठीक है तो इसको भी वैसे ही करें जैसे हमने किया है मारे पास space नहीं बचा है तो मैं यहीं पे थोड़ी से space में करने कोशिस करता हूं इसको देखे क्या करना है पहले का square इतना आएगा दूसरे का square 9y square हो जाएगा फिर यह हो जाएगा 4z square फिर प्लस 2 लिखेंगे इसका इसका multiply minus 3xy हो जाएगा ठीक है प्लस दूसरे इसका करेंगे तो minus minus plus 3 to 6z हो जाएगा minus 2xz हो जाएगा बस इसको solve कर लेना answer आजाएगा clear एगले question क्या है पढ़िए ध्यान से इतना given है x plus y plus z is equal to 6 this one is equal to see question क्या है देखो पहले तो हम लिख लेते हैं क्या given है 6 अब देखो हमने अभी formula पढ़ा square का तो आप कुछ मत करो इसका square कर दो क्या given है क्या नहीं given है वो बात की बात है पहले इसका square कर दीजिए ठीक है दोनों side क्या बनेगा x square y square z square 2 bracket में x y y z और z x इधर करेंगे 36 देखो ये step तो आपको उठाने उठाना जो given है square तो आपको इसका करना ही करना है आगे का रास्ता आपको खुद बखुद के लिए रा जाएगा देखो न यहाँ देखो ध्यान से हो गया 36 और यही पूछ रहा है तो क्या बस आपका question यहां से बन गया ठीक यह 36 माइनस 22 यह पूरा आगया 6 माइनस 24 3 माइनस 21 लो जी यह हो गया answer मिला लेना ठीक बहुत ही आसान है बता रहा हूँ न यह चीज हमारे पास given थी यह आपका पहला कदम है square तो आपको करना ही करना पहला कदम आप उठा लेंगे रास्ता खुद बखुद मिल जाएगा यहां तक खोले जैसे खोले पता चल गया रहे यह तो दिया हुआ है 11 बस यहां रख दिया तो फिर निकालना यह है बचा तो यही न यही निकालना माइनस कर दिया answer आ गया I hope समझ में आ रहा होगा अगर अच्छा लग रहा है तो फ्रीज लाइक करें next देखे फिर वही चीज कदम उठाना है अभी अभी recently हमने पढ़ा कि X प्लस Y प्लस Z का whole square होता है X square प्लस Y square प्लस Z square प्लस 2 ब्रेकेट में X, Y, Y, Z और ZX यह तो था मेरा पहला कदम यतना तो करना ही करना अगर इस तरह का question आता है square वाला अब देखो जी अच्छा अब हमें यह निकालना है क्या करेंगे सुनू इसकी पूरी value देखो हमारे question में given है जितना मैं underline कर रहा हूँ कितनी है बड़ा 24 प्लस 2 और आगे का यह कितना है 20 लो हो गया कितना आसान लोग है यह कितना 24 यह आपका 40 बन गया आपका 64 और इधर से क्या चाहिए आपको square है इधर से square हटाओगे तो उधर वाली चीज क्या हो जाएगी अंडर रूड में आ जाएगी ठीक और यह बच्पन से पढ़ते चले आ रहे है 8 होता है लो बन गया सवाल कितना आसान चाहोगे वही है ना कि एक बार आप मन लगा के मैथ के पीछे पढ़ जाईए देखिए मैथ आपसे डर ने लगेगी आपको डर नहीं लगेगा मैथ से चलिए आगे बढ़ते है फिर वही चीज क्या बोलता है simplify करो formula खोल देंगे पहला तो एकदम easy है क्योंकि सारे plus हैं कोई सोच नहीं नहीं है तीनों का square कर दीजिए 2 घर से A, B, B, C, C, A दूसरे वाले में थोड़ा सा इसलिए रुकना पड़ेगा क्योंकि minus आ गया है तो plus करने समय तो कोई दिक्कत नहीं है A square, B square, C कर देंगे क्योंकि minus का square plus होता है आप देखिए, 2 घर से दीजिए पहले हो दूसरे का multiply मैं direct कर रहा हूँ, minus A, B आएगा दूसरे हो तीसरे का B, C आएगा minus का और plus का C, first and last ठीक, ओके, इसका खुल गए आप तीसरे वाले को खुलिए A square, B square, C square ठीक, दो घर से first and second multiply A, B B, C और C, कुछ नहीं करना है देखो, 3A square दिख रहे होगा यहाँ पर, यहाँ पर इसी तरह 3B दिख रहे हैं तो हमें एक काम कर ले रहे 3A square, 3B square and 3C square पहले तो यह करना है फिर 2 common ले लीजिए और जो अंदर की चीज़े हैं वो लिख दीजिए I hope सारी cut जाएंगी, नहीं cut जाएंगी तो आपका रास्ता थोड़ा आसान हो जाएगा देखो, यहाँ मैं underline कर रहा हूँ इस term को और इस term को एक साथ रखना है और 2 common लेना है, ठीक है तो हमने लिया तो यह पहली बार तो यह बचेगा फिर minus A, B, minus plus का B, C, plus का C, यह यह वाला बच रहा है दोखो, मैं double tick कर रहा हूँ, यह वाला चीज यहाँ पर आ गया है ठीक है? ओके, plus फिर क्या बचेगा आपका? A, B, B, C, and C है clear है? यह cancel हो गया है B, C, दोखो, बन रहा है कहीं से हाँ, यह बन रहा है और A, B, C, cancel कुछ बच रहा है? हाँ अब नहीं कट रहा है, ठीक है तो 3 इसमें भी आप common ले लो A, square B, square, C, square यहाँ पर 2 A, B C, A B, C, अब कुछ नहीं बन रहा है बस यहीं तक छोड़ दो, यहीं यहीं आपका क्या हो जाएगा answer I hope, समझ में आ रहा होगा बहुत ही आसान है, बोल रहा हूँ ना, इसका application करो नहीं आ रहा, और करो, लगाओ, पूछो मुझे comment box में डालो ना, question नहीं बन रहा है तो, मैं solve करके दूँँगा लेकिन आप तो एक बार अपना गदम बढ़ाओ, interest जगाओ चल बढ़, आगे बढ़ते हैं फिर वही चीज, कदम आपको उठाना है रास्ता खुद बखुद नजर आ जाएगा राइट, इतना दिया है square करना ही करना है, और कोई रास्ता ही नहीं है square करे बिना आपको मंजिल मिलीन, तो first step तो आपको करना ही नहीं करना है, तो लोजी कर दिया करो square, x square, y square, z square दो घर से, पहला दूसरा, ये लो दूसरा तीसरा, पहला last, सा सती उन्चास अब देखो सब तो दिया है, क्या है ठीक, x plus y plus z 7 था मैंने वहीं शुरू कर लिया, अब देखो फाइंड ये करना है, जिसको मेंडर लाइन कर रहा हूँ तो भाईया, मेरे अगर ये find करना है तो आगे का रास्ता होतो एकदम clear है न आगे का इसलिए को ये तो given है कितना, 6, एधर और नचास, तो ये कितना आया x square plus y square plus z square is equal to और नचास minus 2, 6, 12 minus कर लो, तो कितना है 9 में 2 गया, 7 4 में 1 गया, 3 लो जी यही answer है क्या है, कुछ नहीं, simple बिढ़ा एक बार try करो महनत करो, लगो, जुटो क्योंकि अब 9 से अब 10th में जा रहे हो आप ठीक है, तो base मजबूत करो, अपना target, decide करो और आगे बढ़ो I hope यह session आपको पसंद आया होगा, thank you very much और हाँ, please like जरू कर दिया करें क्योंकि like करने से थोड़ा देखने में अच्छा लगता है, जब भी मैं अपने detail देखता हूँ कि हाँ, इतने लोगों ने like किया इसका मतलब मेरी महिनत सार्थक हुई, thank you